Global hunger index क्या होता है? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अभी कुछ ही दिनों पहले global hunger index यानी कि वैश्विक भूख सूचकांक ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक 116 देशों की सूची में भारत को 101वां स्थान दिया गया है। यानी कि दुनिया भर में 100 देश ऐसे हैं जो कि इसके हिसाब से भारत से आगे हैं, जबकि 15 ही ऐसे देश हैं जो कि भारत से पीछे हैं पूरी दुनिया में। यानी कि global hunger index के हिसाब से भारत का स्थान बहुत ही खराब है और भारत के अगल बगल में जितने भी पड़ोसी देश हैं उनका स्थान भारत से बहुत ही अच्छा आया है। तो आखिर ये global hunger index होता क्या है, इसकी शुरुआत कब और कैसे हुई थी, इसके आंकड़ों को कौन जारी करता है, कौन प्रकाशित करता है और इसके लिए आंकड़े कहाँ से जुटाए जाते हैं, उन आंकड़ों की गणना कैसे होती है और इसके साथ ही हमारे जितने भी पड़ोसी देश हैं उनका इनमें क्या स्थान है। यानी कि भारत का एक सौ एकवां स्थान आया है, लेकिन जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनका कौन सा स्थान है, उनका क्या रैंक है। यानी कि global hunger index के बारे में वो सभी महत्वपूर्ण बातें जो हम सभी को जाननी चाहिए वो सभी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Global hunger index को हिंदी में वैश्विक भूख सूचकांक कहा जाता है और इसे शॉर्ट फॉर्म में GHI लिखा जाता है। सबसे पहले बात करते हैं कि global hunger index होता क्या है। तो global hunger index एक सूचकांक होता है, एक उपकरण होता है जो कि वैश्विक स्तर पर और देशों के आधार पर भूख को यानी कि हंगर को मापता है और उसे ट्रैक करता है। Global hunger index की वार्षिक गणना की जाती है, यानी कि इसके प्रत्येक एक वर्ष के आधार पर इसकी गणना की जाती है और प्रत्येक वर्ष अक्टूबर के महीने में इसके रिपोर्ट को प्रकाशित किया जाता है। अब बात करते हैं कि global hunger index की शुरुआत कब हुई थी और इनके आंकड़ों को कौन जारी करता है। तो global hunger index की शुरुआत वर्ष 2006 में हुई थी और इसे बनाने का मुख्य उद्देश्य वैश्विक, क्षेत्रीय और देश के स्तर पर भूख को यानी कि हंगर को व्यापक रूप से मापना और ट्रैक करना था।
सबसे पहले वर्ष 2006 में अमेरिका स्थित international food policy research institute, जिसे कि IFPRI के नाम से भी जाना जाता है, और इसके साथ ही वेल्ट हंगर हिल्फ जो कि एक दूसरा ऑर्गेनाइजेशन था, ये दोनों ने मिल करके पहली बार 2006 में वैश्विक भूख सूचकांक को जारी किया। उसके बाद वर्ष 2007 में कंसर्न वर्ल्ड वाइड भी इसका एक मेंबर बन गया, एक सदस्य बन गया, और ये तीनों मिलकर के आंकड़े जारी करते रहे। वर्ष 2018 में जो IFPRI था वो इनसे अलग हो गया और अब जो global hunger index यानी कि वैश्विक भूख सूचकांक के आंकड़े जारी होते हैं वो वेल्ट हंगर हिल्फ और इसके साथ कंसर्न वर्ल्ड वाइड ये दोनों मिल करके जारी करते हैं। अब बात करते हैं कि global hunger index आंकड़े कहाँ से जुटाता है, वो ये चीज सारी चीज़ों को पता कैसे करता है कि किस देश में भूख की क्या स्थिति है। तो global hunger index दुनिया भर के अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन और जो इंस्टीट्यूट हैं वहाँ से आंकड़ों को जुटाता है, जैसे कि UNICEF, World Bank, World Health Organization, UNIGME और इसके साथ ही दुनिया भर के अलग-अलग खाद्य एवं कृषि संगठन, इन सभी से आंकड़ों को वो हासिल करता है और उसके बाद उन आंकड़ों को अपने आधार पर प्रोसेस करके और वो global hunger index में प्रत्येक देशों की सूची बनाता है और सभी को एक अलग-अलग स्थान दे करके अपने आंकड़ों को अक्टूबर के महीने में जारी करता है। अब बात करते हैं कि global hunger index अपने आंकड़ों की गणना किस आधार पर करता है, यानी कि किन-किन संकेतकों के आधार पर इसकी गणना की जाती है। तो global hunger index चार संकेतकों के आधार पर अपने आंकड़ों की गणना करता है, जिसमें पहला है अंडर न्यूट्रिशन, दूसरा है चाइल्ड वेस्टिंग, तीसरा है चाइल्ड स्टंटिंग और चौथा है चाइल्ड मोर्टेलिटी। सबसे पहला जो है यानी कि अंडर न्यूट्रिशन, इसका मतलब है कि देश में ऐसे कितने प्रतिशत लोग हैं जो कि अंडर न्यूट्रिशन हैं, यानी कि जिन्हें पर्याप्त मात्रा में कैलोरी नहीं मिलती, जो कि कुपोषित हैं। दूसरा है चाइल्ड वेस्टिंग, इसका मतलब है कि देश भर में ऐसे कितने प्रतिशत बच्चे हैं जिनकी उम्र पाँच वर्ष से कम है और इसमें उनकी जो वजन है वो उनके उम्र के हिसाब से कम है, यानी कि ये भी एक तरह का कुपोषण ही है।
तीसरा है चाइल्ड स्टंटिंग, यानी कि देश भर में पाँच वर्ष से कम उम्र के ऐसे कितने बच्चे हैं जिनका जो कद है वो उनके उम्र के हिसाब से कम है। ये भी एक तरीके का कुपोषण ही है। चौथा है चाइल्ड मोर्टेलिटी, यानी कि देश भर में पाँच वर्ष से कम उम्र के कितने बच्चों की मृत्यु हो जाती है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि भारत में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि कुपोषण के शिकार हो जाते हैं, यानी कि जन्म लेने से पहले या फिर जन्म लेने के बाद भी उनको सही मात्रा में पोषण नहीं मिल पाता और इसके कारण से उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये जो चार चीज़ें हैं, इसी के आधार पर, जो चार संकेतक हैं, इसी के आधार पर जो global hunger index है वो अपनी गणना करता है और इसके बाद वो आंकड़ों को जारी करता है। अब बात करते हैं कि global hunger index 2021 के अनुसार भारत और अलग-अलग देशों को कौन-कौन से स्थान दिए गए हैं। तो भारत का जो स्थान है वो मैंने आपको पहले ही बताया कि 116 देशों की सूची में 101वां स्थान है, यानी कि भारत से 100 देश भूख के मामले में अच्छे हैं, जबकि 15 देश खराब हैं, यानी कि नीचे हैं। इसके साथ ही जो दुनिया में पहला स्थान मिला है वो मिला है बेलारूस या फिर बेलारूस जिसे कहा जाता है उस देश को। इसके साथ अब बात कर रहे हैं अपने पड़ोसियों की, तो चाइना को इसमें पांचवा स्थान मिला है। इसके साथ ही श्रीलंका को पैंसठवां यानी कि 65 स्थान दिया गया है। म्यांमार को इकहत्तरवां यानी कि 71 स्थान दिया गया है। इसके साथ बांग्लादेश और नेपाल दोनों को ही 76 स्थान पर रखा गया है। हमारा सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी पाकिस्तान भी इसमें हमसे आगे है, उसे बानवेवा यानी कि 92 स्थान दिया गया है। इंडिया को एक सौ एकवां स्थान दिया गया है। और दुनिया में जो सबसे खराब स्थान मिला है यानी कि एक सौ सोलहवां स्थान जो है वो सोमालिया को मिला है। तो हमारा जो स्थान है वो बहुत ही ख़राब हो चुका है global hunger index के अनुसार, यानी कि हमारे यहाँ भूखमरी और कुपोषण बहुत ही अधिक मात्रा में है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और ये सारी चीज़ें आपको समझ में भी अच्छी तरीके से आई होगी। अगर आपके मन में कहीं पर कोई कन्फ्यूजन है या फिर आप कोई और चीज़ जानना चाहते हैं तो उसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और वीडियो को शेयर तो ज़रूर ही कीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।